नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Congress के नेता Rahul Gandhi से जुड़ी हुई। Rahul Gandhi का नया ठिकाना होगा अब दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री Sheila Dikshit का घर। Rahul Gandhi जनपद को छोड़ अब रहेंगे Sheila Dikshit के पुराने घर पर किराए पर। दरअसल आपके लिए बता दें कि Congress नेता Rahul Gandhi की यानी कि जिस तरीके से सदस्यता रद्द कर दी गई थी, उसके बाद अब वो अपनी माताजी सोनिया गांधी के साथ रह रहे थे, पर अब Rahul Gandhi दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री Sheila Dikshit के घर में शिफ्ट होंगे। और ये जो Sheila Dikshit का घर है ये बी टू निजामुद्दीन ईस्ट की पहली मंजिल का जो घर है और Sheila Dikshit यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे और फिर दो हज़ार पंद्रह के बाद इसी घर में रही थी और उनके बेटे संदीप दीक्षित ने हाल ही में अपना घर जो है वो खाली कर दिया है Rahul Gandhi के लिए। और वहीं अपने परिचित और अन्य यानी कि अनौपचारिक संदेश भेजकर इलाके में अपने आवास को बी टू से ए फाइव में शिफ्ट करने की जानकारी दी थी। यानी कि Sheila Dikshit के जो बेटे हैं वो उनके पुराने घर यानी कि बी टू से अब ए फाइव में शिफ्ट हो गए हैं और इस बात की जानकारी जो है वो उन्होंने पहले ही दी थी, क्योंकि अप्रैल के महीने में संदीप दीक्षित की तरफ से ये घर खाली कर दिया गया था Rahul Gandhi के लिए, क्योंकि Rahul Gandhi की जब से सदस्यता रद्द हुई है, पहले उन्होंने अपना सरकारी बंगला छोड़ा और उसके बाद Rahul Gandhi अपनी माताजी सोनिया गांधी के पास दस जनपद पर रह रहे थे। अब उसके बाद Rahul Gandhi ने फैसला ले लिया है शायद कि अब वो Sheila Dikshit के इस घर पर रहेंगे। इसी के साथ हम आपके लिए बता दें कि Rahul Gandhi के सांसद सदस्यता जाने के बाद बाईस अप्रैल को अपने सरकारी बंगले को खाली करना पड़ा था, जो कि बारह तुगलक लेन पर था, जहां पर Rahul Gandhi पिछले उन्नीस सालों से रह रहे थे। और Rahul Gandhi ने अपना घर खाली करने के साथ ये भी कहा था कि उन्होंने सच बोलने की जो है वो कीमत चुकाई है और इसीलिए उनसे ये घर खाली कराया गया है। हिंदुस्तान की जनता ने मुझे ये घर दिया था जहां वे उन्नीस साल से रह रहे थे, पर उस घर को भी खाली करना पड़ा था Rahul Gandhi को। और अब वो इस घर में जो शिफ्ट होने जा रहे हैं, इसको लेकर भी लगातार जो बड़ी अपडेट है वो सामने आ रही है कि Sheila Dikshit का ये घर जो है वो थ्री बेडरूम का घर है। यहाँ से जो है ये जो घर है ये फर्स्ट फ्लोर पर है। तमाम जो जानकारियां हैं वो निकलकर सामने आ रही हैं। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि इसी के साथ अगर Rahul Gandhi के इस घर को लेकर बात की जाए जिसमें अब Rahul Gandhi शिफ्ट होने जा रहे हैं, तो इस घर की जो खूबियां हैं वो भी सामने आ रही हैं कि इस घर से जो है वो हुमायूं का मकबरा दिखाई देता है। उस पर क्या राय रहेगी Congress के नेताओं की, ये इस पर भी जो है वो सभी की नजरें टिकी हुई हैं। हालांकि आपके लिए बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर अब ये चीजें जो है, स्थिति जो है वो साफ हो चुकी है कि Rahul Gandhi जल्द ही Sheila Dikshit के इस घर में शिफ्ट होने वाले हैं। और अगर बात करें कि Rahul Gandhi की, यानी कि पहले उनका तुगलक लेन का बंगला खाली कराया गया था लोकसभा सचिवालय की तरफ से पत्र देने के बाद, यानी कि लोकसभा सचिवालय की तरफ से ये ऑर्डर दिया गया था, क्योंकि Rahul Gandhi आज Congress के सिर्फ एक वो सामान्य नेता हैं, वो कोई सांसद नहीं है, क्योंकि पिछले ही दिनों उन्हें एक Gujarat high court की तरफ से दो साल की सजा सुनाई गई थी, जिसके बाद Rahul Gandhi की सदस्यता हो गई थी रद्द, जिसके बाद प्रियंका वाड्रा ने भी जो है वो अपने भाई को लेकर तमाम बयानबाजी की थी और उन्होंने कहा था कि मेरे भाई की ने जो है वो सच बोलने की कीमत चुकाई है, उन्होंने सरकार के खिलाफ हमला बोला, इसीलिए ये सब हो रहा है, वो बहुत ज्यादा जो है वो हिम्मत वाले हैं, मैं उनके साथ खड़ी हूं। इस तरीके से तमाम जो बातें हैं वो प्रियंका वाड्रा की तरफ से की गई थी Rahul Gandhi को लेकर। पर आपके लिए बता दें कि जिस मामले पर आज Rahul Gandhi को पहले अपना तुगलक लेन वाला बंगला खाली करना पड़ा और उसके बाद क्या कारण है ऐसे कि उसके बाद अब वो सोनिया गांधी के साथ जो रह रहे थे वो भी बंगला छोड़ रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है, खैर ये सामने नहीं आ पाया है। इसी के साथ हम आपके लिए बता दें कि एक तरफ Rahul Gandhi को घर करना पड़ा था खाली सरकारी बंगला, तो वही दूसरी तरफ इस पूरे मामले यानी कि जिस मामले के चलते घर गया, सदस्यता गई, वो मामला अभी भी Rahul Gandhi के सामने तमाम मुश्किलें जो हैं वो खड़ी कर रहा है। क्योंकि इसी हफ्ते की बात करें तो गुजरात की हाई कोर्ट ने Rahul Gandhi की पुनर्याचिका को खारिज करते हुए Rahul Gandhi के लिए बड़ा झटका दिया था, जिस पर Congress के नेताओं ने Modi सरकार के ऊपर निशाना साधते हुए ये तक कहा था कि जो है वो देश में लोकतंत्र नहीं है या फिर संविधान की हत्या की जा रही है। बेशक ये फैसला गुजरात की हाई कोर्ट की तरफ से किया गया हो, पर गुजरात की हाई कोर्ट का फैसला गलत है। इस तरीके की टिप्पणियां जो हैं वो Congress के नेताओं की सामने आई थी और अब यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अलावा कोई चारा जो है वो Rahul Gandhi और उनके नेताओं के पास नहीं रह गया है। इसी के साथ हम आपके लिए बता दें कि बेशक Congress के नेताओं ने Gujarat high court की तरफ से की गई टिप्पणी पर यह कहा गया हो कि राजनीति के चलते कोर्ट की तरफ से फैसला है या फिर हम कोर्ट के फैसले की निंदा करते हैं, पर कोर्ट ने साफ शब्दों पर Rahul Gandhi को लेकर जो है वो टिप्पणियां की थी और कहा था कि Rahul Gandhi जो है वो आदतन अपराधी हैं। जिस तरीके से Rahul Gandhi ने कई बार माफी मांगने के बावजूद भी बयान दिए हैं, चाहे फिर वो वीर सावरकर को लेकर हों या फिर उन वीर सावर के सावरकर के पोते के द्वारा Rahul Gandhi के खिलाफ केस दर्ज कराना हो, उन तमाम टिप्पणियों को देखते ही गुजरात की हाई कोर्ट ने Rahul Gandhi की पुनर्याचिका को किया था खारिज। और उसके बाद अब Rahul Gandhi की लगातार मुश्किलें बढ़ रही हैं और शायद अब Rahul Gandhi Sheila Dikshit के घर में शिफ्ट होने जा रहे हैं, तो यहीं से शायद वो आने वाले चुनावों की तैयारी करेंगे Congress के नेताओं को लेकर, क्योंकि ये बात अब तस्वीर जो है वो पूरी तरीके से साफ होती हुई नजर आ रही है कि 2024 के लोकसभा चुनाव नहीं लड़ पाएंगे Rahul Gandhi, क्योंकि लोकसभा चुनाव तक शायद Rahul Gandhi की सदस्यता जो है वो ऐसे ही रद्द रहेगी, क्योंकि जो कोर्ट की तरफ से सजा सुनाई गई है दो साल की और इसी के साथ चार साल और एक्स्ट्रा यानी कि छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते हैं Rahul Gandhi, जिसके चलते ये आने वाला 2024 का लोकसभा चुनाव जो है इस पर देखना अहम रहेगा कि आखिरकार किसे उम्मीदवार बनाया जाएगा Congress की तरफ से, या फिर आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट से मिल सकती है Rahul Gandhi को एक बड़ी राहत इस मामले में, जो कि 2019 का ये मामला है, क्योंकि लोकसभा चुनाव के दौरान जब Rahul Gandhi कर रहे थे चुनाव प्रसार और उन्होंने गुजरात में दिया था ये बयान कि आखिरकार सारे चोर जो हैं वो Modi ही क्यों होते हैं, जिसके बाद BJP के नेता पूर्णेश Modi की तरफ से Rahul Gandhi के खिलाफ ये मानहानि की याचिका लगाई गई थी और उसके बाद ही Rahul Gandhi को 2019 के मामले को लेकर ये सजा सुनाई गई थी, जिस पर Rahul Gandhi ने कई बार ये कहा था कि वो माफी नहीं मांगेंगे क्योंकि वो वीर सावरकर नहीं है, वो गांधी है और वो माफी नहीं मांगेंगे। और इसी तरीके की टिप्पणियों को लेकर Rahul Gandhi के खिलाफ कई बार जो है वो याचिकाएं दर्ज हुई हैं और कोर्ट की तरफ से भी कहा गया था कि Rahul Gandhi के खिलाफ ऐसे दस मामले दर्ज हैं और इसीलिए हम Rahul Gandhi को जो है वो जमानत या फिर अभी राहत नहीं दे सकते हैं और इसी के पीछे शायद इसीलिए कोर्ट ने ये टिप्पणियां की थी और Rahul Gandhi को बताया था आदतन अपराधी। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।